हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आप सभी का अपने YouTube channel law with twins में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम international law के सोर्सेज को आगे बढ़ाएंगे और डिस्कस करेंगे तीसरा सोर्स जिसका नाम है general principle of principles of law recognise by civilise state. जानेंगे अच्छे से इसके बारे में सब कुछ। तो आइए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले इंट्रोडक्शन के साथ टॉपिक शुरुआत करते हैं कि टॉपिक क्या बोलता है। तो बच्चों अगर मैं बात करूं general principles of law recognise by civilise state, तो जो आर्टिकल 38 है of statute of international court of justice, उसमें इस सोर्स के बारे में बताया गया है। स्टूडेंट्स जब हमारा statute of international court of justice बन रहा था तो इंटरनेशनल custom, इंटरनेशनल convention, इनको इनके ऊपर तो फोकस किया गया, पर क्वेश्चन राइज हुआ कि क्या जो वेरी वेरियस नेशंस हैं पूरे वर्ल्ड के, वो जो अपने देश में कुछ प्रिंसिपल्स फॉलो करते हैं, तो क्या ये प्रिंसिपल्स internationallaw पर लॉ में इंटरनेशनल लेवल पे फॉलो किए जा सकते हैं? तो आफ्टर डिस्कशन ये पाया कि यस यस अगर internationallaw वेरियस नेशंस का लॉ है, internationallaw वेरियस कंट्री के रिलेशंस को रेगुलेट करता है, तो अगर वेरियस नेशंस कोई प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं तो क्यों ना उन प्रिंसिपल्स को हम अपने इंटरनेशनल लेवल पे फॉलो कर लें। तो इसको सोर्स माना गया। बच्चों इंटरनेशनल custom सबसे पुराना सोर्स है, इंटरनेशनल convention मॉडर्न सोर्स है, और general principles of law recognise by civilise state ये भी एक तरह का मॉडर्न सोर्स है जो कि आर्टिकल 38 में ऐड किया गया है। ये सारी बातें आप इंट्रोडक्शन में लिखोगे। आप लिखोगे इसमें कि जब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का स्टैट्यूट बन रहा था तो डिबेट हो रही थी इसके ऊपर कि ये सोर्स बनेगा कि नहीं बनेगा, क्या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को इसको लॉ मानना चाहिए कि नहीं मानना चाहिए। तो आफ्टर डिस्कशन ये माना गया कि हाँ ये भी एक सोर्स है और इसको आर्टिकल 38 में इम्बोर्डेड किया गया। अगर मैं मीनिंग की बात करूँ, मीनिंग क्या है inter general principles of recognise of laws recognise by civilise state, तो इसका मतलब होता है कि कुछ प्रिंसिपल्स ऐसे हैं, some principles of law are followed by the followed by the various nations of world, followed by the various nations of the world in their domestic field, in their domestic laws. कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स होते हैं बच्चों जो प्रिंसिपल्स वेरियस कंट्रीज अपने डोमेस्टिक लॉज में, अपने कंट्री के लॉज में फॉलो करती है। इन्हीं प्रिंसिपल्स को हम लोग क्या मान लेते हैं, general principles of law recognized by civilized state. यहाँ पे कोई एक कंट्री प्रिंसिपल मानेगी वो नहीं चलेगा, यहाँ पे उस प्रिंसिपल को रिकॉग्नाइज किया जाएगा जो डिफरेंट कंट्रीज ऑफ वर्ल्ड सभी माने। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देता हूँ आपको, एग्जाम्पल लिखे हुआ आगे मैंने, एग्जाम्पल जैसे रेस जुडिकाटा, रेस जुडिकाटा, जैसे एस्टोपल, एस्टोपल, जैसे प्रिस्क्रिप्शन, जैसे गुड फेथ, जैसे रेसिप्रोसिटी, ये सभी क्या है बच्चों, ये सभी general principles of law recognise by different countries हैं। अगर मैं रेस जुडिकाटा की बात करूं, ध्यान से समझने की कोशिश करना, रेस जुडिकाटा इंडिया ने भी रिकॉग्नाइज किया है section 11 of CPC, code of civil procedure में। बाकी कंट्रीज ने भी रिकॉग्नाइज किया हुआ है अपने लॉज में। रेस जुडिकाटा क्या होता है, रेस का मतलब ऑलरेडी और जुडिकाटा मतलब डिसाइडेड। अगर कोई केस ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है तो उस केस को, सेम फैक्ट वाले केस को आप दोबारा से कोर्ट में लेकर नहीं आ सकते, ये रेस जुडिकाटा बोलता है। अगर मान लो मेरा और आपका कोई केस चला हुआ है और कोर्ट ने डिसाइड कर दिया, तो हम सेम कोर्ट, सेम केस को सेम कोर्ट में या किसी और सेम लेवल के कोर्ट में लेकर नहीं आ सकते। अगर ऐसा पार्टी करने लग पड़ी तो, तो केसेस ही केसेस बढ़ जाएंगे, फिर तो पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट नहीं हो जाएगा ये। मान लो मैंने आपके ऊपर केस किया, मैं जीत गया, आपने फिर कहीं और मेरे ऊपर केस कर दिया सेम मैटर को लेके, फिर आप जीत गए, फिर मैंने कहीं और केस कर दिया, फिर दोबारा से मैं जीत गया, तो, तो फिर कभी डिसीजन तो कभी होंगे ही नहीं, और लगातार क्या होगा, केसेस बढ़ते जाएंगे। और कोर्ट की भी जो कोर्ट डिसीजन दे रहा है, हर जज का अपना माइंड हो सकता है, हर जज अपने अनुसार लॉ को देख सकता है, इंटरप्रेट कर सकता है, वो अपना डिसीजन दे सकता है। तो ऐसे तो फिर जजेस के डिसीजन के ऊपर कोई वैल्यू रहेगी नहीं, हर जज अपना डिसीजन देगा और हर बार डिसीजन चेंज हो जाएगा। तो रेस जुडिकाटा का मतलब है जो मैटर एक बार डिसाइड हो गया, वो मैटर आप बाद बा, बार बार कोर्ट में सेम मैटर लेकर सेम लेवल के कोर्ट में नहीं आ सकते। हाँ, आप अपील में जा सकते हो, वो अलग बात है। तो ये रेस जुडिकाटा जो प्रिंसिपल है वो डोमेस्टिक लॉज में सभी नेशंस ने फॉलो किया हुआ है, तो इंटरनेशनल लेवल में भी अब ये सोर्स बन गया international law का, अब इंटरनेशनल लेवल में भी इस प्रिंसिपल को फॉलो किया जाता है। अगर कोई केस डिसाइड ऑलरेडी हो गया इंटरनेशनल लेवल पे, तो दोबारा से सेम फैक्ट्स को लेकर, सेम केस को लेकर आप सेम अथॉरिटी के पास नहीं जा सकते या सेम लेवल की अथॉरिटी के पास नहीं जा सकते। वैसे ही एस्टोपल की बात की जाए तो एस्टोपल एक ऐसा प्रिंसिपल है जो डोमेस्टिक लॉज में रिकॉग्नाइज्ड है। हमारे इंडिया में एस्टोपल पार्टनरशिप में रिकॉग्नाइज्ड है, एविडेंस लॉ में रिकॉग्नाइज्ड है और प्रॉपर्टी लॉ में रिकॉग्नाइज्ड है, बहुत से लॉज में रिकॉग्नाइज्ड है। एस्टोपल का मतलब होता है जो आपने कोई एक बार स्टेटमेंट दे दी और उस स्टेटमेंट पर विश्वास करके किसी ने कोई काम कर दिया, तो बाद में आप अपनी स्टेटमेंट से पीछे नहीं मुकर मुकर सकते, पीछे नहीं हट सकते, अब आपको अपनी स्टेटमेंट पे कायम रहना पड़ेगा। You can not step back from your statement. ये हमारा एस्टोपल बोलता है बेसिकली। तो इंटरनेशनल लेवल में भी एस्टोपल अप्लाई होता है। इंटरनेशनल लेवल में भी अगर एक कंट्री ने किसी को कुछ बोला तो वो अपनी बात से मुकर नहीं सकता, उसको उस बात पे कायम रख रहना पड़ेगा। तो मतलब बोलने का ये general principles कंट्री अपने देश में रिकॉग्नाइज करती थी, इंडिया ने रिकॉग्नाइज किया, और भी कंट्रीज रिकॉग्नाइज करती हैं, पाकिस्तान रिकॉग्नाइज करती है, और इसको हमने क्या मान लिया कि जनरल प्रिंसिपल जो वेरियस कंट्री रिकॉग्नाइज करती है, तो ये सोर्स बन गया international law का। तीसरा प्रिस्क्रिप्शन। प्रिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है, अगर आप किसी प्रॉपर्टी को लंबे टाइम तक एंजॉय कर रहे हो बिना किसी इंटरफेरेंस के, तो उस प्रॉपर्टी पे आपका अपना राइट हो जाता है, कोई वो प्रॉपर्टी आपसे वापस नहीं ले सकता। इंडिया में ये लॉ बना हुआ है, अगर आप किसी प्रॉपर्टी पे अपना कब्जा करके बैठे हो, पीसफुल कब्जा आपका, चाहे वो प्रॉपर्टी किसी की है, बीस तीस साल अगर आप कब्जा करते हो, बाद में वो प्रॉपर्टी आपकी बन जाएगी। अब इसी प्रिंसिपल को बच्चों इंटरनेशनल लेवल में भी रिकॉग्नाइज कर लिया गया है, क्योंकि ये प्रिंसिपल वो है जो मैक्सिमम कंट्रीज रिकॉग्नाइज करती हैं अपने देश में, अपने डोमेस्टिक लॉ में। अब इंटरनेशनल लेवल में जाओ आप, तो इंटरनेशनल लेवल में अगर मान लो कोई कंट्री जो है वो किसी लैंड को यूज़ कर रही है, लगातार यूज़ कर रही है, लंबे टाइम से यूज़ कर रही है, वो लैंड किसी और की है, तो जो यूज़ कर रही है वो लैंड अब उसकी बन जाएगी। अगर केस जाता है तो कोर्ट इस प्रिंसिपल का यूज़ करके वो लैंड अब उसको दे देगा जो लंबे टाइम तक यूज़ कर रही है बिना किसी इंटरफेरेंस के। I hope मेरे बच्चों स्टूडेंट्स आपको समझ आ रहा होगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक अभी कर दें। और साथ में अगर आपको इसके नोट्स चाहिए, आपको लेक्चर चाहिए, हमारे पेड लेक्चर जो बिल्कुल लॉन्ग भी हैं शॉर्ट भी हैं, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हो nine eight one six four nine double two seven six. इसमें हम आपको सारी डिटेल शेयर कर देंगे। जो भी कॉस्ट होगी, कॉस्ट बिल्कुल जेन्युइन है, आप आराम से पे कर सकते हैं, नोट्स की भी और लेक्चर्स की भी। और अगर आप हमें हमारे फ्री लेक्चर्स के लिए सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं हमारे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम नंबर पर eight two one nine eight two zero four six one, nine eight one double six three four two seven six, इन नंबर्स पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। तो बच्चों ये कुछ एक प्रिंसिपल्स हैं, ये एग्जाम्पल दे दिए मैंने। अब हम देख लेते हैं कि general principles of law recognise by civilise state, ये कैसे इंटरनेशनल लेवल पे इनको फॉलो किया जाता है। क्या हर प्रिंसिपल जनरल प्रिंसिपल बन जाता है, हर प्रिंसिपल international law का सोर्स बन जाता है, तो उसके बारे में जान लेते हैं। अब स्टूडेंट्स हम देखेंगे कि कैसे कोई प्रिंसिपल international law का जनरल प्रिंसिपल बन जाता है। क्या ऐसे बन जाता है? तो आंसर is no.
कोई भी प्रिंसिपल जो चाहे जितनी मर्जी कंट्री फॉलो करें, जब तक उसको वर्ल्ड कोर्ट, मतलब वर्ल्ड कोर्ट मतलब हमारा ICJ, international court of justice, जब तक ये उसको रिकॉग्नाइज ना कर दे तब तक वो जो है वो जनरल प्रिंसिपल इंटरनेशनल लेवल पे नहीं माना जाता। तो वर्ल्ड कोर्ट उस प्रिंसिपल को रिकॉग्नाइज करे, ये बहुत ज़रूरी है। और वर्ल्ड कोर्ट उस प्रिंसिपल को रिकॉग्नाइज करने के लिए क्या करता है बच्चों, ध्यान सुनना, ये वर्ल्ड कोर्ट देखता है कि वेदर प्रिंसिपल इज जनरल, क्या प्रिंसिपल जनरल प्रिंसिपल है। जनरल का मतलब है मैक्सिमम कंट्रीज उसको फॉलो कर रही हैं या कोई एक ही कंट्री फॉलो करती है या दो कंट्रीज ही फॉलो करती हैं। दूसरा, वेदर वो प्रिंसिपल पब्लिक पॉलिसी के लिए है, मतलब पब्लिक के लिए है, वो पब्लिक जो प्रिंसिपल कंट्रीज फॉलो कर रही हैं अपने अपने लेवल पे, क्या ये प्रिंसिपल पब्लिक पॉलिसी पे बेस करता है या ऐसे बना दिया प्रिंसिपल अपने प्राइवेट पर्पस के लिए। तीसरा, एक तो जनरल, एक पब्लिक पॉलिसी, और तीसरा है बच्चों recognized by the different countries, recognized by the various countries of world. ये बड़ा जरूरी है कि इस प्रिंसिपल को वेरियस कंट्रीज वर्ल्ड की रिकॉग्नाइज करें, किसको, general principles of law recognise by civilise state, इस प्रिंसिपल को। तो बच्चों क्या बोलना है, मतलब हुआ कि कोई भी प्रिंसिपल, चाहे एस्टोपल है, चाहे प्रिस्क्रिप्शन है, चाहे कोई भी है, वो प्रिंसिपल तभी जनरल प्रिंसिपल रिकॉग्नाइज किया जाता है वर्ल्ड कोर्ट के जरिए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जरिए, अगर वो जनरल हो, पब्लिक पॉलिसी के लिए हो और साथ में डिफरेंट कंट्रीज उसको फॉलो करें। अब बच्चों कुछ केस लॉज हैं वो याद करने हैं, पेपर में लिखने भी है। Diversion of water from Meuse, diversion of water from Meuse, इस केस में कौन सा प्रिंसिपल फॉलो हुआ था, रेस जुडिकाटा। अगला है क्रोजो फैक्ट्री केस, इसमें कौन सा प्रिंसिपल फॉलो हुआ था, एक तो एस्टोपल और एक रेस जुडिकाटा, ठीक है। टेम्पलो प्री विहार केस, इसमें कौन सा फॉलो हुआ था, एक तो एस्टोपल और एक प्रिस्क्रिप्शन। एक बर्सिलिना ट्रांजैक्शन केस भी है, उसमें भी एस्टोपल अप्लाई हुआ है, बर्सिलिना ट्रांजैक्शन केस। तो ये हो बच्चों आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। बच्चों प्लीज़ हमारी अपनी एप्लीकेशन डेवलप हो गई है, नाम है law with twins. आप प्ले स्टोर में जाइए, law with twins हमारा या, आ, हमारा ब्लू कलर का लोगो लगा होगा, वैसी एप्लीकेशन होगी, उसको डाउनलोड कीजिए, लॉगिन कीजिए और हमारी सर्विसेज आप यहाँ भी ले सकते हैं। Thank you so much, keep supporting us.